हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jnv Genius पे। आज हम mensuration का पार्ट टू देखेंगे और इसमें हम कुछ क्वाड्रिलेटरल्स, पॉलीगन, ट्रेपेजियम का एरिया निकालना जो है सीखेंगे और उसके बाद पॉइंट टू, इलेवन पॉइंट टू के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, कभी भी अगर हमें किसी पॉलीगन का एरिया निकालने को कहा जाएगा, एरिया ऑफ पॉलीगन अगर आपसे कभी भी फाइंड करने को कहा जाता है, तो एरिया ऑफ पॉलीगन फाइंड करने के लिए आपको क्या करना होगा। सपोज एक पॉलीगन हमने आपको दे दिया, एक ऐसे पॉलीगन हमने आपको दे दिया, तो किसी भी पॉलीगन का एरिया अगर आपको निकालना है तो आप पॉलीगन को ब्रेक करेंगे into triangles, break into triangles, ठीक है। हम पॉलीगन को ब्रेक करेंगे इनटू ट्रायंगल्स, ठीक है। जैसे हमने एक लाइन ऐसे खींच ली, एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली, तो यहाँ पर एक ट्रायंगल हमें ये मिल गया ए बी सी, एक मिल गया ए सी डी और एक मिल गया ए डी ई। अब इस पॉलीगन का जो एरिया है हम फाइंड कर सकते हैं by adding area of triangle A B C plus area of triangle A C D plus area of triangle A D E, ठीक है। इस ट्रायंगल का एरिया आप बे, हाफ बेस इंटू हाइट से निकाल सकते हो, इस ट्रायंगल का area half base into height से निकाल सकते हो, इस ट्रायंगल का area half base into height से निकाल सकते हो, ठीक है। तो किसी भी पॉलीगन का एरिया अगर हमें फाइंड करना है तो हम उसको ट्रायंगल्स में ब्रेक करेंगे और फिर डिफरेंट ट्रायंगल्स के एरिया निकालेंगे, उन एरियाज़ को ऐड करेंगे तो हमें गिवन पॉलीगन का एरिया मिल जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं एरिया ऑफ ट्रेपेजियम की तरफ। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम अगर हमें फाइंड करना है, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम, ये एक ट्रेपेजियम हमने ड्रॉ करा, सपोज हमें इसका एरिया फाइंड करना है, तो अगेन हम इस ट्रेपेजियम को दो ट्रायंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो ये एक ट्रायंगल बन रहा है ए बी सी और एक ट्रायंगल बन रहा है ए सी डी, दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं। अगर हम इस डिस्टेंस को, इस लंबाई को एच कह दें, जो कि ट्रेपेजियम की पैरेलल साइड्स के बीच की, ए, दूरी है। ट्रेपेजियम में हमेशा दो साइड्स पैरेलल होती हैं, दो नॉन पैरेलल होती हैं, तो इनके बीच की दूरी को अगर हम एच कह दें और ये जो लंबाई है इनको हम ए और बी कह दें, तो पहले वाले ट्रायंगल का एरिया, ट्रायंगल ए बी सी का एरिया हाफ बेस, इसका बेस ये है और हाइट एच है, और दूसरे वाले ट्रायंगल का एरिया हाफ बेस बी है और हाइट एच है, ये मिल जाएगा। जिसमें अगर हाफ एच हम कॉमन कर लें, हाफ एच अगर हम इसमें कॉमन कर लें तो half H A plus B ये एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला आ जाएगा। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला आप लर्न कर लीजिएगा, कभी भी एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हमें फाइंड करने को आएगा तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम किसके इक्वल होता है, half sum of parallel sides, जो पैरेलल साइड्स हैं उनका सम, ये ए प्लस बी है, इसको करेक्ट कर लीजिए, half sum of parallel sides A plus B into distance between them, into distance इनके बीच का हाइट है एच। ये एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हम यूज़ करेंगे फॉर्मूला जब भी हम, अ, ट्रेपेजियम के क्वेश्चंस लगाएंगे। इसके बाद देखिए area of rhombus, area of rhombus, कभी भी आपको रोम्बस का एरिया फाइंड करने को कहा जाएगा तो हाफ प्रोडक्ट ऑफ डायगनल्स, जो रोम्बस है उसके जो डायगनल्स दिए गए हैं half D one cross D two से आप इजीली जो है एरिया ऑफ रोम्बस जो है फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, अब जल्दी से हम 11.2 पर आते हैं, 11.2 के क्वेश्चंस देखते हैं। 11.2, 11.2 का एक्सरसाइज 11.2 का जो पहला फिगर है इसमें एक ट्रेपेजियम आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, आपको विजिबल होगा। ये दूरी 1 है और इसके बीच की हाइट जो है आपको 0.8 दे रखी है और ये लंबाई आपको 1.2 दे रखी है। अब इन्होंने कहा है एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हमें फाइंड करना है। तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हम फाइंड करना चाहते हैं तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हमारा होगा half sum of parallel side, जो पैरेलल साइड से उनको जोड़ेंगे और इनके बीच की दूरी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हाफ 1.2 प्लस 1 2.2 इंटू 0.8, ये कैंसिल आउट कर दो, 1.1 इंटू 0.8 ये आ रहा है 88.88 मीटर स्क्वायर एरिया हमें मिल गया। तो इस तरीके से देखो पहला क्वेश्चन कितना सिंपल है। ट्रेपेजियम का फॉर्मूला जिसे पता होगा वो पहला वाला क्वेश्चन ईजिली जो है कर लेगा। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन है इसमें हमसे कहा गया है एक ट्रेपेजियम है जिसका एरिया गिवन है 34 सेंटीमीटर स्क्वायर, एरिया हमें पहले से दे रखा है और एक पैरेलल साइड दे रखी है 10 सेंटीमीटर, बीच के हाइट इनकी दे रखी है 4 सेंटीमीटर और अदर साइड फाइंड करने को कही जा रही है। तो सीधे एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला लिखते हैं। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम होता है half sum of parallel sides into distance. Area है 34, ए है 10 और बी हमें फाइंड करना है, हाइट है एच जो कि है 4, हाइट हमें 4 दी हुई है। ये 2 से कैंसिल आउट करते हैं और ये 2 से इधर कैंसिल आउट करते हैं तो 17 is equal to 10 plus B. यहाँ से बी की वैल्यू हमें मिल रही है, बी की वैल्यू मिल रही है 17 minus 10 is equal to 7, 7 centimetre second side आ गई ट्रेपेजियम की। सेकंड क्वेश्चन भी देखो सिंपल है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आते हैं। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन जो है इसमें length of fence of a trapezium shaped field A B C D, if B C is equal to 48, C D is 17, A D 40, find area of this field. Side A B is perpendicular to parallel side A D and B C. ये फिगर इसका थर्ड वाले क्वेश्चन का आपको गिवन है। थर्ड वाले क्वेश्चन में फिगर गिवन है, ट्रेपेजियम आपके सामने है, और ट्रेपेजियम ए बी सी डी में ये परपेंडिकुलर लेंथ है और ये दोनों साइड पैरेलल है। अब हमसे कहा गया है length of fence of a trapezium is 120 metre. इसकी सबकी जो लेंथ है, जो ट्रेपेजियम की लेंथ है वो हमें दे रखी है 120 मीटर। बीसी दे रखा है 48, सीडी दे रखा है 17, एडी दे रखा है 40 और ये साइड नहीं दे रखी है, पर ये परपेंडिकुलर है, ये हमें पता है। एरिया ऑफ फील्ड हमें फाइंड करना है। जो क्वेश्चन है उस-, इसमें हमें एरिया ऑफ फील्ड फाइंड करना है। अब देखो एरिया ऑफ फील्ड अगर हमको फाइंड करना है तो एरिया ऑफ फील्ड के लिए half sum of parallel side into ये लेंथ की ज़रूरत होगी। पहले ये लेंथ हमें फाइंड करनी पड़ेगी। देखो length of fence of trapezium 120 metre है, इट मीन्स इन सब साइड का जो सम होगा वो 120 होगा। तो x plus forty plus forty eight plus seventeen ये 120 होना चाहिए। X plus eighty eight plus seventeen is equal to 120, x plus 105 is equal to 120। तो x हमारा आएगा 120 माइनस 105, इट मीन्स 15। X आ गया 15, ठीक है, x की वैल्यू 15 आ गई। अब हमारे पास हाइट भी है और पैरेलल साइड्स भी हैं, तो हम easily area of trapezium find कर सकते हैं। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम हो जाएगा half sum of parallel sides. Parallel sides हमें जो दी थी वो क्या थी, 40 और 48, 40 और 48 इंटू डिस्टेंस इनके बीच का 15 है, तो ये आ गया 88 by two into fifteen, forty four into fifteen, forty four into fifteen अगर हम करेंगे 15 four time sixty, fifteen four time sixty, sixty six, six sixty metre square area हमें मिल गया। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर आते हैं। देखो जो फोर्थ क्वेश्चन है उसमें diagonal of a quadrilateral shape field is 24 and perpendicular dropped in from remaining opposite vertex 8 and 13 given है और एरिया ऑफ फील्ड हमें फाइंड करना है। हमें एरिया ऑफ फील्ड निकालना है और डायग्राम कुछ ऐसा दिया हुआ है कि एक डायगोनल ऐसा है और इसके ऊपर एक ट्रायंगल है और दूसरा डायगोनल, एक दूसरा ट्रायंगल इसी डायगोनल पर ही है। ये हाइट 8 दे रखी है और ये हाइट जो है हमें 13 दे रखी है। ये लेंथ हमें 24 दे रखी है।
ये लेंथ हमें 24 दे रखी है। तो एरिया ऑफ फील्ड अगर हमसे कहा जाएगा फाइंड करने को, एरिया हो जाएगा, इस ट्रायंगल का एरिया अगर हम लिखेंगे तो हाफ बेस 24 है और हाइट 13 है, और अगर इस ट्रायंगल का एरिया हम लिखेंगे तो हाफ बेस 24 ही रहेगा और हाइट 8 होगी। तो 12 into thirteen plus twenty four into four ninety six, ये हमारा एरिया आ रहा है। ट्वेल्व थ्री ज़ा thirty six, six three carry one fifty six और नाइन्टी सिक्स। तो वन फिफ्टी सिक्स और नाइन्टी सिक्स को अगर हम ऐड करते हैं two five two, two five two metre square area हमें मिल रहा है। एरिया ऑफ फील्ड हमें मिल रहा है two fifty two metre square. Question number five पे मूव ऑन करते हैं। बस 5 क्वेश्चन और हैं, उसके बाद ये एक्सरसाइज फिनिश हो जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर 5 में देखो हमें क्या दिया है, एक रोम्बस है, रोम्बस के डायगोनल्स हमें दिए हैं 7.5 और 12, और हमसे एरिया फाइंड करने को कहा जा रहा है। तो रोम्बस के केस में एरिया हमें फाइंड करना आता है हाफ प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल्स। तो सीधे हाफ को हम डायगोनल्स से मल्टीप्लाई करेंगे और seven point five into six forty five point zero centimetre square area हमारा आ गया। क्वेश्चन नंबर 6 देखो हमें एरिया ऑफ रोम्बस फाइंड करना है। अगेन इस वाले क्वेश्चन में भी हमें एरिया ऑफ रोम्बस ही फाइंड करना है, पर अब की बार जो रोम्बस हमें दिया गया है इसकी साइड 5 दी है और अल्टीट्यूड 8 दिया हुआ है। अल्टीट्यूड जो इसकी हाइट है वो कितनी दी हुई है, 8 दी हुई है। If one of its diagonal is 8, एक डायगोनल दे रखा है 8, तो दूसरा डायगोनल भी पता करना है। इस क्वेश्चन में 6 वाले क्वेश्चन में दो चीज़ फाइंड करनी है हमें, पहले एरिया फाइंड करना है, फिर दो दूसरा डायगोनल फाइंड करना है। तो स्टूडेंट्स एरिया हम बहुत ईजिली फाइंड कर सकते हैं। एरिया हो जाएगा रोम्बस का हाफ एरिया हो जाएगा बेस इंटू हाइट। देखो रोम्बस एक पैरेललोग्राम है, रोम्बस क्या है, एक पैरेललोग्राम है, और पैरेललोग्राम का एरिया बेस इंटू हाइट होता था। तो जो फॉर्मूला हम पैरेललोग्राम में लगाते थे वो फॉर्मूला भी हम यहाँ पे रोम्बस पे लगा सकते हैं। तो एरिया बेस इंटू हाइट होगा, बेस यहाँ पर दिया है 5 और हाइट दी है 8। इस तरीके से जो रोम्बस का एरिया है वो 40 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। अच्छा, अब देखो एरिया पता चल चुका है, एक डायगोनल पता है, दूसरा डायगोनल निकालना है। तो एरिया का फॉर्मूला वो वाला यूज़ करो जो डायगोनल के टर्म्स में था। एरिया रोम्बस का था half product of diagonals. Area तुम निकाल चुके हो, एक डायगोनल तुम्हें पता है, दूसरा तुम्हें फाइंड करना है। तो यहाँ से डायगोनल आ गया तुम्हारा 10। इस तरीके से डायगोनल भी निकल आया और एरिया भी निकल आया। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे आते हैं। देखो जो सेवेंथ क्वेश्चन है, सेवेंथ क्वेश्चन है, इसमें floor of a building consist of 3000 tiles. हमें नंबर ऑफ टाइल्स दी हुई हैं, नंबर ऑफ टाइल्स हैं 3000, which are rhombus shaped and each of its diagonal are 45 and 30। ये जो टाइल का शेप है वो कैसा है, रोम्बस का शेप है। टाइल का शेप कैसा है, रोम्बस का शेप है, और इसके डायगोनल 45 और 30 हैं। इसके डायगोनल कितने हैं, 45 हैं और 30 हैं। यूनिट पे ध्यान देंगे इस क्वेश्चन में। हमसे कहा गया है पूरी फ्लोर पर अगर हम ये टाइल्स लगाते हैं, ये टाइल्स लगाते हैं तो टोटल कॉस्ट कितना आएगा अगर cost per metre square rupees 4 है। Cost per metre square rupees 4 है। अब बच्चों देखो एक टाइल का एरिया कितना है, पहले हम ये फाइंड करते हैं। Area of one tile, area of one tile. तो एरिया ऑफ वन टाइल होगा हाफ प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल, मतलब हाफ 45 इंटू 30।
सिक्स सेवेंटी फाइव। एक टाइल का जो एरिया है six seventy five centimetre square है, ठीक है। तो एक टाइल का एरिया इतना है तो तीन हज़ार टाइल का जो एरिया होगा, टोटल एरिया जो होगा, ती-, तीन हज़ार टाइल लगनी है तो तीन हज़ार into six seventy five centimetre square ये टोटल एरिया होगा, ठीक है। अब देखो वन मीटर स्क्वायर पे जो कॉस्ट आती है रुपीज़ फोर आती है वन मीटर स्क्वायर पे, ठीक है। तो ये जो टोटल एरिया आ रहा है हमारा सेंटीमीटर स्क्वायर में आ रहा है, तो इसको मीटर स्क्वायर में बदलने के लिए बाय हंड्रेड बाय हंड्रेड कर लेना, ऐसे दो बाय दो बार हंड्रेड, ठीक। तो ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो वन मीटर स्क्वायर पे टाइल लगाने पे कॉस्ट इतनी आ रही है, तो जो टोटल कॉस्ट हमारी होगी इतने एरिया पे टाइल लगाने पे वो होगी three into six seventy five by ten multiplied by four. तो इसे अगर हम कैंसिल आउट करें, six into one thirty five, आठ सौ दस, एट हंड्रेड टेन रुपीज़ जो है टोटल कॉस्ट पूरे पे टाइल लगाने पे आएगी। क्वेश्चन नंबर एट्थ पे आते हैं। देखो जो एट्थ क्वेश्चन दिया है उसमें उसका डायग्राम तुम्हारे सामने है। मोहन को एक ट्रेपेजियम फील्ड जो है वो ख़रीदनी है, ठीक है, और एरिया ऑफ फील्ड हमको दिया हुआ है, एक ट्रेपेजियम फील्ड है, इसका एरिया हमें दिया हुआ है दस हज़ार पाँच सौ मीटर स्क्वायर, और इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी दिया है हंड्रेड मीटर, तो मतलब हंड्रेड क्या हो गया, हाइट हो गई। Length of side along the river, हमको ये साइड पता करनी है जो रिवर की तरफ है, इस तरफ रिवर बह रही है देखो फिगर में, तो ये वाली साइड हमको पता करनी है। क्वेश्चन में क्या दिया गया है, its side along the river is parallel and twice the other side, मतलब ये जो साइड है इसकी डबल है। इससे हम क्या समझ रहे हैं, अगर ये साइड एक्स हम मानते हैं तो ये साइड कितनी है, टू एक्स है, और हमको पता क्या करना है, find the length of side along the river, हमको टू एक्स पता करना है कितना होगा, ठीक है। तो फॉर्मूला यूज़ करते हैं एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का, half sum of parallel sides into distance, भाई एरिया हमको दिया है दस हज़ार पाँच सौ, half sum of parallel side x और टू एक्स होगा और इनके बीच की हाइट हंड्रेड होगी। तो ये अगर हम ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल आउट कर दें, ये टू इधर भेजेंगे तो two hundred ten is equal to three x हो जाएगा, एक्स प्लस टू एक्स। और अगर हम यहाँ पे थ्री से कैंसिल आउट करें तो एक्स हमारा आ गया सेवेंटी, एक्स आ गया सेवेंटी मीटर, ठीक। पर हमसे रिवर की सा-, साइड वाली लेंथ पूछी गई है, तो ये होगी two into seventy, it means one forty metre, one forty metre. बस दो क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में और बचे हैं, तो उनको जल्दी से देख के ये एक्सरसाइज फिनिश करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ जो है इसमें क्या कहा गया है, top surface of a lace raised platform is in shape of a regular octagon. एक ये रेगुलर ऑक्टागन हमारे सामने है, एक रेगुलर ऑक्टागन हमारे सामने है, और ऑक्टागन में ये जो शेप है ये ट्रेपेजियम जैसा है, ये फोर है, ये इलेवन है और ये लेंथ हमें फाइव दी हुई है। हमें इसका एरिया फाइंड करना है, हमें इसका एरिया फाइंड करना है, इस पूरे ऑक्टागन का एरिया हमें फाइंड करना है। अब देखो यहाँ पे पॉलीगन वाली प्रॉपर्टी लगेगी। कभी भी अगर हमें एरिया फाइंड करना है किसी भी पॉलीगन का तो हम उसे सिंपलर पार्ट में ब्रेक करेंगे। तो जैसे एक लाइन ये ड्रॉ करी है हमने, एक लाइन हम ये भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो ट्रेपेजियम आपको दिख जाएंगे और एक रेक्टेंगल आपको दिख जाएगा। तो एरिया ऑफ ऑक्टागन जो होगा, एरिया ऑफ ऑक्टागन जो होगा ये हो जाएगा area of trapezium plus area of second trapezium plus area of rectangle. Area of trapezium, area of trapezium लिख सकते हो half sum of parallel sides. देखो ये कहा गया है कि ये रेगुलर ऑक्टागन है, रेगुलर ऑक्टागन है इसका मतलब इसकी सारी साइड्स बराबर होंगी। अगर ये फाइव है तो ये भी फाइव होगी, ये भी फाइव होगी, सब फाइव होंगी, ये भी फाइव, ऑल साइड्स फाइव है। तो ये लेंथ फाइव है, ठीक है, और ये लेंथ इलेवन है, तो पैरेलल साइड्स का सम फाइव प्लस इलेवन हुआ इंटू डिस्टेंस, इनके बीच की दूरी हमें फोर दे रखी है, ये जो दूरी है हमें फोर दे रखी है, तो ये इसका एरिया हो गया। और इसी ऐसा ही सेम एरिया नीचे भी आएगा, और area of rectangle length into breadth 11 into 5 हो जाएगा। तो अगर हम इसे कैंसिल करते हैं, 16 into two plus 16 into two plus 11 into 5, ये हमारा एरिया होगा 32 plus 32 plus 55, 64 plus 55, 119 metre square area इसका आ गया हमारे पास। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेंथ पर आते हैं। टेंथ पर आते हैं। देखो टेंथ में एक पेंटागन दिया है, टेंथ में एक पेंटागन दिया है हमें। ये लेंथ 15 है, ये लेंथ 15 है, ये लेंथ 15 है और ये जो लेंथ है ये 30 है। अब ये कह रहे हैं ज्योति और कविता इस एरिया को दो तरीके से फाइंड करते हैं। देखो ज्योति इसको, इस एरिया को कैसे फाइंड करती है, वो उसको जब ये एरिया निकालना होता है तो वो एक लाइन बीच में ऐसे खींच देती है। ठीक, तो एरिया हमें ज्योति के तरीके से पहले निकालना है। ठीक है, पहले हमें ज्योति के तरीके से एरिया निकालना है। तो अगर हम लाइन ऐसे खींच देंगे तो ये दो ट्रेपेजियम बन जाएंगे और इस ट्रेपेजियम का एरिया होगा half sum of parallel side, ये और ये पैरेलल साइड्स होंगी, ये 15 और ये 30, और इनके बीच का डिस्टेंस हाफ हो जाएगा क्योंकि बीच में उसने बिल्कुल ड्रॉ करा है। तो हाफ मतलब 15 का हाफ मतलब 7.5। ठीक, ये इसका एरिया हो जाएगा एक ट्रेपेजियम का, और दोनों का एरिया सेम ही होगा तो इंटू टू भी कर सकते हैं, इसको हम टू टाइम्स लिख सकते हैं ना, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम, एक जैसे ट्रेपेजियम है तो टू टाइम्स लिख सकते हैं। तो यहाँ से ये टू टू कैंसिल होगा और ये आ जाएगा 45 into seven point five, forty five into seven point five. तो ये हमारा कितना हो जाएगा, Three three seven point five metre square. अच्छा, अब देखो कविता ने इसी एरिया को कैसे निकाला है, area by Kavita, area by Kavita. Kavita इस एरिया को कैसे निकाल रही है, वो इसको ब्रेक कर रही है एक ट्रायंगल और एक स्क्वायर में, ठीक, एक ट्रायंगल और एक स्क्वायर में। तो इ-, कि कविता एरिया कैसे निकालेगी, वो ट्रायंगल का एरिया निकालेगी और स्क्वायर का एरिया निकालेगी और दोनों को ऐड करेगी। अब देखो ये ट्रायंगल का एरिया अगर तुम्हें निकालना है तो ये लेंथ पंद्रह है, ये पूरी लेंथ तीस है, तो तीस में पंद्रह घटाओगे पंद्रह आएगा। मतलब जो कविता की हाइट है, कविता के ट्रायंगल की हाइट है वो फिफ्टीन है, तो ट्रायंगल का एरिया हो जाएगा हाफ बेस इंटू हाइट, और स्क्वायर का एरिया हो जाएगा fifteen into fifteen, two hundred twenty five by two plus two hundred twenty five, तो ये एरिया आएगा हमारा three three seven point five metre square. अब ये कह रहे हैं क्या किसी और तरीके से एरिया फाइंड कर सकते हैं, तो ये आपके लिए एक एक्सरसाइज है, आप ये चेक करके देखेंगे कि क्या इस एरिया को किसी और तरीके से फाइंड कर सकते हैं और कमेंट में लिखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो के कमेंट में हमें वो मेथड चाहिए, एक थर्ड मेथड जिससे हम इस फिगर का एरिया फाइंड आउट कर सकें। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पे आते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। देखो इलेवेंथ क्वेश्चन में हमें एक डायग्राम दिया हुआ है और डायग्राम के इनर डायमेंशंस जो हैं वो सिक्सटीन और ट्वेंटी हैं और ये ऐसे बाहर फिगर बना है, ये इसकी लेंथ ट्वेंटी फोर है और ये पूरी लेंथ ट्वेंटी एट दी हुई है। अब हमसे क्या कहा गया, find area of each section of frame if width of each section is same. चौड़ाई हर जगह की सेम है, ठीक है, हमसे कहा गया है विथ हर जगह की सेम है, तो हमें area of each section find करना है, area of each section find करना है। तो हम पहला काम ये करते हैं कि हर सेक्शन को नाम दे देते हैं, First,second, third और फोर्थ और फिफ्थ।
पांच सेक्शन है इसमें, पांच सेक्शन के एरिया फाइंड करने हैं। तो पहले हम फर्स्ट सेक्शन का एरिया फाइंड करेंगे। फर्स्ट सेक्शन आपको क्या दिख रहा है, एक रेक्टेंगल दिख रहा है। तो रेक्टेंगल का एरिया आप सीधे लेंथ इंटू ब्रेथ से निकाल सकते हैं। ये आ गया 320 centimetre square. Second section, second section देखो आपको एक ट्रेपेजियम दिख रहा है। ट्रेपेजियम का area half sum of parallel sides into distance होता है। तो पहले हमको इस ट्रेपेजियम की पैरेलल साइड्स और डिस्टेंस पता करना पड़ेगा। देखो ये लेंथ 24 है, ये लेंथ कितनी होगी, 16, क्योंकि ये 16 है तो ये 16 होगी, और ये पूरा 28 है, इतनी लेंथ 20, अगर 20 हम 28 में माइनस करेंगे तो ये आएगा 8, और 8 को अगर हम डिवाइड करते हैं इक्वली तो ये लेंथ होगी 4 और ये लेंथ होगी 4। ठीक, तो अब हम एरिया ऑफ ट्रेपेजियम भी निकाल सकते हैं, half sum of parallel sides into distance 4, तो 80 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया आ गया। हम क्लियरली देख सकते हैं कि सिमेट्रिकल फिगर है तो थर्ड सेक्शन का और सेकंड सेक्शन का एरिया सेम होगा, तो थर्ड सेक्शन का एरिया भी कितना आ जाएगा, 80 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, फोर्थ अगेन एक ट्रेपेजियम है, फोर्थ सेक्शन हम देख रहे हैं तो अगेन एक ट्रेपेजियम है, पर इस ट्रेपेजियम की साइड 20 और 28 है, और ये 24 में से 16 घटाएंगे तो 8 आएगा, तो 8 को आधा करा 4 4, तो इसके बीच की हाइट भी 4 ही रहेगी।
पर अब की बार इसकी
तो अगर हम ये वैल्यूज़ रखेंगे तो फोर्थ सेक्शन का एरिया हमारा 96 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाता है। फिफ्थ सेक्शन और फोर्थ सेक्शन का एरिया सेम होगा तो ये भी 96 सेंटीमीटर स्क्वायर ही हमें मिलेगा। स्टूडेंट्स, इस तरीके से हम लोग ने 11.2 के क्वेश्चंस ख़त्म कर लिए हैं। कल हम लोग देखेंगे सॉलिड शेप।